Hello friends, welcome to Beena's Kitchen. आज हम बनाने वाले बहुत ही टेस्टी burfi की रेसिपी। इस burfi को बनाने के लिए ना ही हमने घी का यूज़ किया है, ना ही मावे का यूज़ किया है और ना ही कंडेंस मिल्क का यूज़ किया है। घर पे रखे हुए सामान से ही आसानी से बन के तैयार हो जाती है। फ्रेंड्स, ये burfi जो है उसका स्वाद और टेक्सचर बिल्कुल ऐसा है जैसे कि हम मार्केट से burfi खरीद के लाते हो। ये देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और देखने में भी ये बहुत खूबसूरत है और खाने में ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई लिया है। इसमें हमने डाल दिया है आधा कप मलाई। घर की बनी हुई मलाई है तो इसे हर रोज़ आप इकट्ठा करते रहे, दो तीन दिन की जो मलाई हो उससे आप इस मिठाई को बना सकते हैं। तो इसे हम लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पकाते हैं। तो बहुत ज़्यादा नहीं, इसे सिर्फ दो से तीन मिनट इस तरह से चलाते हुए पका लें। इसमें आप देख सकते हैं मलाई में जो थोड़ी थोड़ी गुठलियाँ है वो इस तरह से अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो जाएगी। और ये जो burfi है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा घुलने लगा है। तो अब हम इसमें चीनी डाल लेते हैं। आधे कप चीनी हमने इसमें डाल लिया है। चीनी बहुत जल्दी घुलने लग जाता है और काफ़ी पानी भी छोड़ता है। तो यहाँ फ्लेम को हम मीडियम पे कर लेते हैं और करीब दो से तीन मिनट इसे इसी तरह से चलाते हुए पका लेते हैं। और फ्रेंड्स, आप इस मिठाई को ज़रूर बनाइए। इसमें हमने घी भी यूज़ नहीं किया है और बिना मावा का ही ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। और इसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल मार्केट की burfi के जैसा ही आता है। तो ये हमने इसे पका लिया है तीन मिनट के लिए। तो अब हम फ्लेम को लो पे कर लेंगे और इसमें हम डाल लेते हैं मिल्क पाउडर। आधा कप मिल्क पाउडर हमने लिया है और इसे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। मिल्क पाउडर थोड़ा थोड़ा डालते जाएं और इसे चलाते जाएं। एक बार में पूरा मिल्क पाउडर नहीं डालेंगे। तो हमने इस मिठाई में आधे कप मिल्क पाउडर, आधे कप मलाई और आधे कप चीनी का यूज़ किया है। तीनों हमने सेम क्वांटिटी में यूज़ किया है और एक कटोरी या एक कट कप से ही आप इसका मेजरमेंट करें। तो ये हमने अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिया है और इसे हल्का सा हम पका लेते हैं। तो लगातार चलाते रहे लो फ्लेम पे ही। अगर आप इसे छोड़ देंगे तो ये फटाफट ही जलने लग जाता है। तो बिल्कुल इसे लगातार चलाते जाएं और जैसे ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है तो हम इसमें डाल लेते हैं इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए। और अगर आपको पसंद नहीं हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इसे हम फिर से मिक्स कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा गाढ़ा हो चुका है, तो हमारा ये मिश्रण बनके तैयार हो चुका है। गैस के फ्लेम को हम बंद कर देते हैं और इसे हम थोड़ा चेक कर लेते हैं। तो थोड़ा मिश्रण आप लेके उसे हल्का ठंडा कर लें और इसके बाद इसका बॉल बना के देख लें। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छा सा बॉल बन रहा है, यानी कि हमारा मिश्रण बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है सेट होने के लिए। तो एक प्लेट में हमने पहले से ही घी लगा के रख लिया था, इसमें हम मिश्रण को डाल लेते हैं और हाथ से अच्छी तरह से इसे बिल्कुल अच्छी तरह से सेट कर लेते हैं। ये देख सकते हैं इस तरह से। इसे गार्निश करने के लिए हमने इसमें चांदी का वर्क लगाया है, बिल्कुल ऑप्शनल है ये। अगर आप चाहे तो इसे यूज़ करें या तो फिर स्किप भी कर सकते हैं। और जब ये ठंडा हो जाए तो इसे हम काट लेते हैं। बिल्कुल मार्केट में मिलने वाली burfi के जैसा ही लग रहा है ये। तो इसे अब हम काट लेते हैं। तो जैसा आपको पसंद हो, बड़ा शेप या छोटा शेप में इसे आप काट लें। और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है, तो आप इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। बिना मावा का ही इसमें बिल्कुल मावे का जैसा ही टेस्ट आता है। ये देखिए हम इसे तोड़ के देख लेते हैं। काफ़ी सॉफ्ट सा ये बना है और जैसे मार्केट में बर्फियाँ मिलती है बिल्कुल उसी तरह से इसका टेस्ट और टेक्सचर दोनों ही है। तो फ्रेंड्स आप भी बनाइए इस मलाई से बनने वाली burfi की रेसिपी को, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट ये बनके तैयार होती है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन ज़रूर दबाएँ।